आप Scientist हैं, हम साधारण मनुष्य हैं। जब ये बात छिड़ता है, जब ये बात सामने आता है, भगवान के नाम पर प्रश्न होता है, भगवान के अस्तित्व मांगा जाता है, यह यहीं पर लोग प्रमाण भी मांगते हैं। आप भी मनुष्य हैं, गुस्सा लगता है?
नहीं देखिए, कहीं न कहीं कभी कुछ आ, लगता तो है, लेकिन देखिए किसी के प्रति विरोध नहीं है।
विरोध नहीं है, लेकिन
नहीं नहीं, आ, आप मेरी बात सुनिए, उसमें बहुत हम लोगों को सोचना पड़ता है कि अभी उनका वो लेवल नहीं आया है। जिस दिन वो लेवल आ जाएगा उस दिन अपने, देखिए रियलिटी को, सच्चाई जो है उसको आप दबा सकते हैं, लेकिन उसको ख़त्म नहीं कर सकते हैं। इसलिए अं-, अंत में किसी भी समय वो रियलाइजेशन होगा। जब तक रियलाइजेशन नहीं होगा, हम लोग रियलाइज नहीं करते हैं। हम लोग अब इतना टाइम नहीं है हमारे पास कि हम रियलाइज़ करें, अनुभूति करें। अनुभूति हम करते नहीं, जो आया देखा किया चला गया। हम जब अनुभूति नहीं करेंगे, जब तक जब तक हम उसको रियलाइज़ नहीं करेंगे। साइंस हमेशा कहता है एक्सपेरिमेंट कुछ नहीं होता है, रियलाइजेशन इज़ मस्ट इम्पॉर्टेंट। तो वो जब रियलाइजेशन जहाँ शुरू होता है वहाँ स्पिरिचुअलिटी शुरू हो जाती है। जब तक एक्सपेरिमेंट है तब तक विज्ञान है, और एक्सपेरिमेंट का जब अगला स्टेप जब जाता है रियलाइजेशन, तो रियलाइजेशन में जाने के बाद वो विज्ञान नहीं होता है, फिर वो धर्म हो जाता है, फिर वो मानव की रक्षा करता है और ईश्वर को मानने लग जाता है।
जो लोग अभी भी, वही सवाल फिर से साथ दोहराऊँगी, जो लोग अभी भी सत्ता धर्म के नाम पर, भगवान के नाम पर प्रश्न करते हैं, भगवान कहाँ हैं हमें ये दिखाओ, ये प्रमाण मांगते हैं, क्योंकि विज्ञान तो और कोई, अ, कोई केमिकल हो या फिर कुछ भी हो, हम, अ, वहाँ पे दिखा सकते हैं, उसको प्रमाण कर सकते हैं, लेकिन भगवान ऐसे हैं कि हम अनुभव करते हैं, वो लोग को हम कैसे समझाएं?
देखिए ईश्वर को तो किसी ने देखा नहीं, किसी ने नहीं देखा। तो जो लोग कहते हैं कि ईश्वर है वो भी भगवान के डिग्निटी डाउन करते हैं। <laughs> अगर आपने जैसे कह दिया कि मैं हूं, मेरे सामने है ना, you know कि एक आदमी है, इतना बड़ा आदमी है, ये है, छोटा है, ऐसा रंग, तो आप हमको आइडेंटिफाई कर रहे हैं, तभी तो कह रहे हैं कि हम हैं। आप टीवी में भी दिखाने जा रहे हैं। भगवान को किसी ने देखा नहीं, तो भगवान इतना महान है कि उसको देखा भी नहीं जा सकता। तो जो बोलता है भगवान है वो भी भगवान की डिग्निटी को डाउन करता है, और जो कहता है भगवान नहीं है वो उससे ज़्यादा डिग्निटी को डाउन करता है, क्योंकि वो एकदम कंफर्म है कि भगवान नाम की चीज़ वर्ल्ड में नहीं है, संसार में नहीं है।
आपको क्या लगता है सर?
हमें लगता है कि भगवान सिर्फ अनुभूति का विषय है।
वही बात, उसका कोई प्रमाण नहीं।
हाँ, हम और रियलाइजेशन, रियलाइज और रियलाइजेशन जब अगर होगा तो भगवान है, रियलाइजेशन नहीं होगा तो आपके लिए भगवान नहीं।
लेकिन साइंस तो ये नहीं कहता भगवान नहीं है।
साइंस कभी कुछ नहीं कहा, साइंस तो नहीं कहता है, और ये जो कहने वाले हैं ये Scientist भी नहीं है। <laughs> <laughs> नहीं, हम उनके विषय में कुछ नहीं कहना चाहते।
क्यों ऐसा कहना अल्प ज्ञान?
I I don't want to say science कभी साइंस कभी नहीं कहता।
साइंस को थोड़ा साइंस को थोड़ा समझने के लिए।
साइंस हमेशा सत्य को प्रमाणित करता है। जो सत्य है उसको प्रमाणित करेगा। जो उससे बियॉन्ड जिसका एक्सपेरिमेंट नहीं हुआ है वहाँ साइंस कहेगा कि अभी तक साइंस वहाँ तक नहीं पहुँचा है, इसलिए हम लोग वहाँ तक नहीं जान पाए हैं, लेकिन प्रोबेबिलिटी है ऐसा हो सकता है। ये साइंस कहेगा। साइंस कभी नहीं कहेगा कि ऐसा नहीं है, ऐसा कभी साइंस कह ही नहीं सकता। विज्ञान बहुत प्रमाणित है। विज्ञान ये कहता है कि हमने यहाँ तक देखा, अभी तक तो हम लोगों को समझ में नहीं आया, लेकिन हम, हम इसको बॉर्डर लाइन नहीं करते हैं, इसके बियॉन्ड अगर हम जाएंगे तो हो सकता है, हम मना नहीं करते हैं। तो साइंस कभी मना नहीं करता है कि ऐसा नहीं है। साइंस कहता है हम वहाँ तक अभी नहीं पहुँचे हैं, अभी हमारी रिसर्च वहाँ तक नहीं पहुँची, जिस दिन पहुँच जाएगी उस दिन हम बात करें।
लेकिन विज्ञान और धर्म के हिसाब से कोई तुलना नहीं।
विज्ञान और धर्म की तुलना नहीं है। विज्ञान का, हाँ, विज्ञान नहीं, धर्म परिपूर्ण है।
धर्म परिपूर्ण है, विज्ञान पूर्ण है।
विज्ञान धर्म के बगैर अपूर्ण है। वो ख-, नुकसान पहुंचा सकता है, क्षति कर सकता है। धर्म से जुड़ जाएगा तो मानवता की रक्षा करेगा, ह्यूमैनिटी की रक्षा करेगा, ह्यूमर हो जाएगा। वो ह्यूमैनिटी जो आती है वो धर्म के आधार पर आती है। हृदय नहीं होगा तो आप किसी पर करुणा नहीं कर सकते हैं। करुणा के लिए हृदय होना जरूरी है, और, और एक्सपेरिमेंट के लिए आपको आपकी फोकसिंग जरूरी है। फोकसिंग और, अ, अनुग्रह में अंतर होता है। इसलिए जब विज्ञान धर्म के साथ जुड़ जाता है या विज्ञान धर्म के साथ लग जाता है तो पूर्ण हो जाता है। वही उसकी पूर्णता है, उस, वही उसकी भव्यता है, वही उसकी डिविनिटी है और वही उसका मिरेकल है। और हम लोग यही चाहते हैं और कुछ।
बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ इतने डिस्कशन करने के लिए। ଆମ ସହିତ ଥିଲେ Dr.Omm Prakash Pandey जी, ଯିଏ ଅନ୍ତରୀକ୍ଷ ବୈଜ୍ଞାନିକ। ତାଙ୍କ କହିବା କଥା, ଯେଉଁ ଡିସ୍କସନ୍ ଆମେ ଏତେ ସମୟ ଧରି କରିଥିଲୁ, କେବଳ ଏଇ ଗୋଟିଏ ଚର୍ଚ୍ଚା, ଗୋଟିଏ ବିଷୟ ଥିଲା ଯେ ସୂର୍ଯ୍ୟପରାଗ ଚନ୍ଦ୍ରଗ୍ରହଣକୁ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ ବିଜ୍ଞାନକୁ ଆଉଥରେ ପଢ଼ନ୍ତୁ, କାହିଁକି ନା ବିଜ୍ଞାନ ଧର୍ମ ବିନା ଅସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ, କିନ୍ତୁ ଧର୍ମ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ। ସିଏ ଏକା ହିଁ ଆଗକୁ ବଢ଼ିପାରେ, କିନ୍ତୁ ବିଜ୍ଞାନ ଧର୍ମ ବିନା ଆଗକୁ ବଢ଼ିପାରିବ ନାହିଁ।